जैपूर ACB ने शुक्रवार को जुझुनों में बड़ी कारवाई करते हुए नगर परिशद आयुक्त के साथ भाजपा पारशद को एक लाग की घूश लेते गिरफ़तार किया है आयुक्त विनैपाल सिंग और पारशद मनोज कुमावत को भष्टाचार के आरोप में लिप्त पाये जाने पर ACB ने दोनों को दबोच लिया परिवादी आरिफ मत्रा ने ACB को शिकायत दी थी कि उसकी जमीन पर प्लोटिंग सहीद दूसरे काम हो रहे थे इसे आयुक्त ने रुकवा दिया इसके सत्यापन पर ACB ने कारवाई की और पारशद को एक लाख रुपे की रिश्वत लेते रंग या हतों गिरफ़तार कर लिया वहीं ACB की दूसरी टीम में आयुक्त से उस्ताच की तो उसने रकम को खुद के लिए लेना बताया ACB टीम दोनों घूसकोरों को जैपूर में शनिवार को कोर्ट में पेश करेगी आपको बतादे जैपूर ACB ने जुनजुनु में बड़ी कारवाई की है ट्रेप की कारवाई की है एक लाख रुपे की घूस लेते गिरफ़तार किया गया है परवरी में एक परिवादी है यहां पर इस्तानी है उसने सिकायत कि थी जमीन पर इस पे सीकर वाल रोड पर को प्लोटिंग काम कर रहा है तो उस पर यह आके इन्होंने जबरदस्ती बोर्ड लगा दिया बिना किसी नोटी सोटीस दिये कारवाई किये और बदले में इसको रेगुलरराज करने के लिए प्लोटिंग करने देने के लिए वो पैसे मांग रहे हैं इसने संपर किया इसे कि मेरा जानकार है मेरा अच्छी होई है मैं करवाद दूँग उसे काम इसके बादे मनोज नई से 4 लाग उर मांगे पचास जार उप अपने गरभुला के इसको दिये वैरिफिकेशन के समय फिर इसको लेने गया इसने कावे मिज मिलो आउ शरी कमीशर से मिलो आया कमीशर ने कह ज़िए ऑफ ठीक हए जो भी करेगा मनोज परेगा और तुम उसम परिवादी को और उसे रुपे एटने का मामला था कि मैं तेरा कम में करा दूँँगा तो मनोज बात करा बात करके मेरा चाह लाग मेता हुआ तो मैंने मनोज को 50,000 रुपी दे दिये पिर मैंने 10,000 रुपी और दिये आज मैंने लाग रुपी दे